Good morning students. In this lectures we will study about IPsec. IPsec को IP security कहते हैं और इसको 1998 में RFC 2401 में मेंशन किया गया है या इसके बारे में डिस्कवरी की गई थी। इसके ओवरव्यू के बारे में जानते हैं तो IP security basically IP services, IP layer या इंटरनेट लेयर कहते हैं या जैसे नेटवर्क लेयर कहते हैं OSI model की। ये वैसे थर्ड लेयर्स होती है, पहले फिजिकल लेयर्स होता है, फिर उसके बाद डेटा लिंक लेयर्स होता है, उसके बाद नेटवर्क लेयर होता है। तो नेटवर्क लेयर पे ये SECURITY सर्विसेज प्रोवाइड करती है। SECURITY सर्विसेज कौन सी होती हैं, जैसे कि एक्सेस कंट्रोल हो गया, या फिर ऑथेंटिकेशन हो गया, या कॉन्फिडेंशियलिटी हो गई, या फिर की मैनेजमेंट से रिलेटेड जो भी टास्क होते हैं वो उनको ये प्रोवाइड कराता है। तो मैं मेन मोटो इसका क्या है, SECURITY की सर्विसेज प्रोवाइड कराना है इंटरनेट लेयर पे या आईपी लेयर पे, इसलिए इसका नाम IP SEC होता है। आईपी लेयर क्या होता है, इंटरनेट प्रोटोकॉल्स। तो इसकी जो सर्विसेज हैं बेसिकली ऑथेंटिकेशन हो गया कि सेंडर को वेरीफाई करना, कॉन्फिडेंशियलिटी हो गया, एनक्रिप्शन प्रोवाइड कराना। कॉन्फिडेंशियलिटी कैसे होती है, एनक्रिप्ट कर देते हैं अपने मैसेज को तो कॉन्फिडेंशियलिटी श्योर हो जाती है। इसी तरह से ऑथेंटिकेशन क्या होता है कि जो भी यूजर्स जो इन्फॉर्मेशन एक्सेस कर रहा है उसको हम वेरीफाई कर देते हैं कि हाँ जो भी इन्फॉर्मेशन है वो पार्टिकुलर यूजर से आई है, तो वो उसके लिए हम डिजिटल सिग्नेचर यूज करते हैं बेसिकली ऑथेंटिकेशन के लिए। की मैनेजमेंट में आता है जैसे कि एसिमेट्रिक की एनक्रिप्शन होता है और सिमेट्रिक की एनक्रिप्शन होता है, तो दोनों में क्या होता है, की की रिक्वायरमेंट होती है। तो की का जो एक्सचेंज होना या डिस्ट्रीब्यूशन होना, सिमेट्रिक में हम डेफी हेलमैन यूज करते हैं, एसिमेट्रिक में आरएसए यूज करते हैं, तो वहाँ पे ये यूज होती है। IPsec में मेनली टू प्रोटोकॉल्स होते हैं। फर्स्ट होता है हमारा ऑथेंटिकेशन हेडर जिसे EH कहते हैं, और दूसरा होता है encapsulation, encapsulated security payload, ESP कहते हैं या एनकैप्सुलेशन SECURITY पेलोड भी कहते हैं। तो जो ऑथेंटिकेशन हेडर है इसका नाम ऑथेंटिकेशन है, इसलिए ये सिर्फ ऑथेंटिकेशन प्रोवाइड कराता है IP SECURITY में। दूसरा होता है ESP, encapsulation security payloads, इसका काम होता है ऑथेंटिकेशन ऑप्शनल होता है, पर इसका जो मेन टास्क होता है वो प्रोवाइड कराना होता है एनक्रिप्शन, तो ये एनक्रिप्शन प्रोवाइड कराता है और ऑथेंटिकेशन ऑप्शनल होता है इसमें। तो इसके जो मोड होते हैं, मतलब डेटा इसमें IP SECURITY में जो ट्रांसफ़र होता है दो तरीके से ट्रांसफ़र होता है। तो इनके डेटा, डेटा के ट्रांसफ़र के बेस पे हम इसको टू भागों में डिवाइड करते हैं। पहला मोड होता है टनल मोड, मतलब जो डेटा जाएगा वो टेक टनल, टनल मीन्स होती है सुरंग, एक सुरंग के थ्रू हमारा डेटा कैरी करेगा, जिसमें क्या रहेगा कि दो डिवाइस के बीच में या दो कोई होस्ट के बीच में, दो राउटर के बीच में एक डेडिकेटेड सिक्योर पाथ रहेगा, तो उसे हम कहेंगे टनल मोड। ट्रांसपोर्ट मोड होता है और जब भी ट्रांसपोर्ट वर्ड network security में आता है या नेटवर्किंग में आता है, ट्रांसपोर्ट का मतलब बेसिकली ट्रांसपोर्ट लेयर से लिया जाता है। तो ट्रांसपोर्ट लेयर पे जो भी डेटा फ्लो करता है या मूव करता है उसे हम ट्रांसपोर्ट मोड कहते हैं। तो ट्रांसपोर्ट मोड में दो तरह के रहते हैं, टीसीपी और यूडीपी। तो बेसिकली ये यूडीपी ओरिएंटेड है कि मतलब जो पैकेट है हमारा, कोई ज़रूरी नहीं कि एक ही पाथ को फॉलो करे, वो फर्स्ट टाइम किसी दूसरे पाथ से जाएगा, थर्ड टाइम किसी दूसरे पाथ से जाएगा। तो ये इसका जो पाथ का मतलब पैकेट का पाथ है वो चेंज होता रहता है, इसलिए इसे ट्रांसपोर्ट मोड कहते हैं। तो जो टनल मोड होता है ये प्रोटेक्शन पूरे आईपी पैकेट को प्रोवाइड कराता है, लेकिन जो ट्रांसपोर्ट मोड होता है ये क्या करता है, प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराता है केवल अपर लेयर प्रोटोकॉल, जैसे टीसीपी हो गया या यूडीपी सेगमेंट हो गया और आईसीएमपी पैकेट भी हो गया। लेकिन इसमें जो भी एक्सट्रा कम्युनिकेशन होता है वो एंड टू एंड कम्युनिकेशन होता है ट्रांसपोर्ट मोड में। टनल मोड में बात करते हैं तो इसमें जो ईएसपी होता है, ईएसपी इसमें एनक्रिप्शन तो मतलब हंड्रेड परसेंट होता है, लेकिन ऑथेंटिकेशन क्या करता है, ये ऑप्शनल होता है, और वो भी किसको प्रोवाइड कराता है, इनर आईपी हेडर को, केवल इनर आईपी हेडर को प्रोवाइड कराता है। एनक्रिप्शन और ऑथेंटिकेशन इसमें ऑप्शनल होता है, ज़रूरत नहीं होती। लेकिन ट्रांसपोर्ट मोड में जो ईएसपी रहता है ये एनक्रिप्शन और ऑथेंटिकेशन दोनों प्रोवाइड कराता है, लेकिन तब जब रिक्वायर्ड हो, मतलब जो ट्रांसपोर्ट मोड में रिक्वायरमेंट होगी SECURITY की तभी प्रोवाइड कराएगा, अदरवाइज इस ये प्रोवाइड नहीं कराता है। अगर ऑथेंटिकेशन हेडर की बात करें टनल मोड में, तो ऑथेंटिकेशन हेडर क्या करता है कि जो भी इनर पैकेट होता है, पैकेट दो तरह से रहेगा, एक इनर पैकेट रहेगा, एक आउटर पैकेट रहेगा, मतलब बाहर का पार्ट पैकेट के और अंदर का पार्ट। तो जो अंदर का पार्ट होता है जिसे इनर पैकेट कहते हैं, उसके पूरे इनर पैकेट को ये ऑथेंटिकेशन प्रोवाइड कराता है ई एच, लेकिन आउटर वाले को ये नहीं प्रोवाइड कराता, कभी प्रोवाइड कराएगा कभी नहीं कराएगा, मतलब सिलेक्टेड पोर्शन को ही प्रोवाइड कराता है। लेकिन जो ट्रांसपोर्ट मोड होता है इसमें क्या करता है कि ये जो ये पूरे के पूरे आईपी पेलोड को ऑथेंटिकेट करता है और आईपी हेडर के सिलेक्टेड पार्ट को करता है। तो ये दोनों में ऑथेंटिकेशन हेडर क्या करता है कि जो आईपी हेडर होता है उसके सिलेक्टेड पार्ट को ही ऑथेंटिकेट करता है, लेकिन पेलोड को ये दोनों में प्रोवाइड कराता है, वो भी इनर पार्ट को। तो ये था IP security. तो IP security क्या करता है कि IP security IP layer, IP layer means internet layer या नेटवर्क लेयर पे कुछ SECURITY सर्विसेज प्रोवाइड कराता है। SECURITY सर्विसेज जैसे कि ऑथेंटिकेशन, कॉन्फिडेंशियलिटी और एक्सेस कंट्रोल भी कह सकते हैं, या की का मैनेजमेंट भी करता है। तो और इसके जो मेन दो प्रोटोकॉल्स होते हैं, ऑथेंटिकेशन हेडर एंड ईएसपी।
तो ऑथेंटिकेशन हेडर ये ऑथेंटिकेशन प्रोवाइड कराता है। ईएसपी क्या करता है, ईएसपी का काम होता है कि ऑथेंटिकेशन प्रोवाइड कराना, साथ में एनक्रिप्शन भी प्रोवाइड कराना। इसके दो मोड होते हैं, tunnel mode and transport mode. तो टनल मोड जो होता है वो पूरे आईपी पैकेट को प्रोटेक्ट करता है, लेकिन ट्रांसपोर्ट मोड सिर्फ अपर लेयर्स होते हैं, जैसे टीसीपी लेयर हो गया, टीसीपी ट्रांसपोर्ट लेयर पे टीसीपी प्रोटोकॉल्स, आईसीएमपी और यूडीपी को सिर्फ प्रोटेक्ट करता है। ये देख सकते हैं आईपी, IP security का डायग्राम बना हुआ है, जिसमें क्या है, user system with IP security, और कोई भी मतलब डिवाइस हो, सिस्टम हो, सब में क्या रहेगा। वैसे नॉर्मली क्या होता है, कोई भी डिवाइस का जो पैकेट होता है उसमें क्या रहता है, आईपी हेडर रहता है, उसका पेलोड रहता है। लेकिन जब IP security हम मेंशन करेंगे तो IP security का हेडर भी रहेगा। इसी तरह से देखिए डिवाइस विद IP security दूसरी डिवाइस में, उसमें भी है आईपी हेडर है, IP security का हेडर है, उसके साथ में उसका सिक्योर आईपी पेलोड है, और ये इंटरनेट है। तो और कोई भी राउटर्स हो, कोई भी डिवाइस हो, सबके पास IP security हेडर इंक्लूडेड हो जाएगा और वो फिर डेटा को कैरी कर सकते हैं पब्लिक नेटवर्क पे, इंटरनेट पे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर इसके एप्लीकेशन की बात करें तो इसके जो एप्लीकेशन होते हैं, वीपीएन में इसका यूज होता है, और एक्स्ट्रानेट, इंटरनेट की कनेक्टिविटी प्रोवाइड कराता है कोई भी दो होस्ट के बीच में, कोई भी दो पार्टनर्स या होस्ट के बीच में। और सबसे ज़्यादा इसका मेन यूज होता है ई कॉमर्स SECURITY में, तो ई कॉमर्स SECURITY को ये बेटर बना देता है। दो जगह, ये तीन जगह इसका यूज होता है। अगर बेनिफिट या एडवांटेज की बात करते हैं तो ये फायरवॉल और राउटर का यूज करके SECURITY को काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बना देता है। और एक्चुअली ये ट्रांसपोर्ट लेयर के बिलो काम करता है, इसलिए जितने भी यूजर्स होते हैं सबके लिए ट्रांस ट्रांसपेरेंट होती है। ट्रांसपेरेंट का मतलब विजिबल होती है, तो कोई भी यूजर इसको यूज करके अपने आप को सिक्योर कर सकता है।